दोस्तों लैप्टेक्स में आप सभी का बहुत-बहुत स्वागत है मैं नासिर और मेरे साथ दिलदार सरें आज हम लोग देखेंगे एक आसूस का बोर्ड जिसमें अल्मोस्ट मुझे कॉमन प्रॉब्लम लग रही थी तो मैंने सोचा कि यह केस स्टड़ी आपके साथ डिस्कस कर लो और इसके पीछे क्या लॉजिक है और कैसे हम इसको डियाग्नोस करते हैं तो आज मैं आपको डियाग्नोस्टेट कर वहाँगा फिर से मैं आपको एक वर या इस वेरी अट्रक्टिव प्राइस में आपको मिल रहा है और यह उपर्चुनिटी दोवार आपको नहीं मिलेगी जब भी आप लेंगे उसमें केस स्टड़ी नहीं होगा तो इसलिए दिये वे नंबर पर कॉल करिये और इंफॉर्मिशन और जो भी इंक्वारी है वह आप म आपका एक इंट्रेस्ट बना रहता है कि यहां रिपेरिंग हो सकता है और आराम से हो सकता है बहुत ज़्यादा इसमें तीसमार खान बनने की जरूत नहीं होती है सिर्फ जरूत क्या होती है एक बेसिक नॉलिज और थोड़ सा पेसेंस चाहिए होता है बहुत लोग बहुत जल्दी इंपेसेंस हो जाते है और घबराने की बात नहीं होती है बहुत सारा केस होता है बहुत सारा केस नहीं भी होता है नहीं होने के पीछे भी एक लाजिक होत यह 153 MA का बोड है और यह भी 153 MA का बोड है यह बोड मेरे पास नाकपूर से आया है और यह दूसरा वाला जो है गुजरात से आया है तो बड़ा ही अच्छा टाइमिंग था दोनों को खराब होने का और बाइस किसी ने कर लिया और इस बोड में तो ब्लास्ट हुआ था है आ अब जो यहां पर सीच्विशन इसमें रुकी है वो कुछ यू है जैसे मैं पावर लगाता हूँ तो यह देखिए यह बहुत ज्यादा उठाए लगा यह तो लगता है सीपी चला गया क्या तो यह जो है पावर लगाते ही यह गरम हो रहा है यहां पर यह गरम गरम लग रहा है भी भी ठीक है मैं आपको अगर एट को कहां से यह कवाडा राम लगा दिया है इसने यह देखिए यह तेंपरिचर आपको मैं पहले नॉर्मल दिखा देता हूँ 30 डिग्री सल्चियस है इधर देगे 42 49 50 अब इससे पह यह ख़़ाब हो चुकी यह राम रहे है यह तो और यह तो अनी है लगता है जिए 0.0 22 है तो मुझे लगता कि यह अननी हो रहा है यह तो बहुऑ पहले का सिच्वेशन बाइस के हवाह है और ज्यादा कुछ छड़ावा नहीं है बाकी तो निचरल छड़ावा है यह निचरल छड़ावा का मतल समय रहे है न कि लिक्विड टैप का चीज जो है गया है कुछ और जिसके वैसे यह एरिया जो है सड़गल गया है और इसका भी देखिए एक कॉमन पॉइंट है यह यह दूख तक तो काम किया हुआ है तो अच्छा है काम करना चाहिए दोनों जो है एक ही प्रोसेसर है इसमें यह थोड़ा सा बहतर कंडिशन लग रहा है लेकिन यह अन लग रहा मुझे यह शोटिंग हो सकती है दो में से एक चीज हो सकती है तो चिक करेंगे इसको अब चिक कर भी से चाहिए अन लगन में मिलया क्यों से न कारेकिशन साथ आए पर जिया होगा के काषक Spor मैं आपको दिखा रहा हूं, सर्च कहते हैं, क्या था, VM βerme मील सक ए मbleichi 충ष मे अबना छोचिक को लगाना पड़ेगा, वह wave व्य व्य जीजिशन पढ़ेगी कि यह क्या है आसूस का जो है एक common नाम होता है अपना उसका जो नॉमन क्लेचर होता है वो अपना वो यूज करता है और वो नॉमन क्लेचर आप ऐसे कह सकते हैं कि वो नॉमन क्लेचर से डिल, HP, Acer, Compile जो बोर्ड आप देखते होंगे वेस्टरन, Compile और अलग-अ जो manufacturer है इसका जो board होता है इससे आसूस का नाम थोड़ा सा अलग मिलेगा आपको फाइब वोल्ट करके नमबर नाम होगा फिर सम टाइम जो है हर चीज का नाम जैसे सस B यूज करेगा यह सस C यूज करेगा यह सब जो नाम होते हैं यह आपको थोड़ा सा complicated लगते हैं कहीं क किसी किसी point of time क्योंकि यह normally आपको commonly बहुत सर चीज तो common मिलेगा system power okay system power good यह सब तो सही मिलेगा कभी कभा आपको कहीं कहीं पर किसी point of time पर जो है यह आपको कभी कभा confusion कभी कारण हो सकता है इसलिए आसूस का जो है आर्टेक्चर IBM का आर्टेक्चर भी हम लोगों ने अभी update class में अभी बताया है अभी अपने students को कि जब IBM का कोई name होगा कहीं पर voltage transition हो रहा है तो वो क्या- जैसे M power okay यह आपको कहीं पर दिखने को नहीं मिलेगा कि Compile के board में या Western के board में M power okay का concept आप IBM में ही देखेंगे वो क्या होता है उस कैसे बनती है कैसे generation होती है उसकी तो IBM का पुरा logic अलग है आसूस का भी उसी तरह से कुछ कुछ similar है बाकि जो normal generic board है Compile के Western के और Foxconn के वो almost स similar ही मिलेंगे यह बात जो है यहां पर आप जब ढूनेंगे इसे की me underscore plus vm underscore power good तो यहां पर आप क्या ढूनना पड़ेगा कि आप यह ढूनते रहे जाएंगे पूरे board में आपको यह नहीं मिलेगा vm power good आप लेकर देखिए किसी तरह से चलिए एक बार फिर्च लिखते है vm कुछ नहीं है vm प्लस vm कर लिजिए बात क्या है कि है बात बहुत छोटी सी लेकिन अगर इसने power sequence दिया है तो आपके अंदर भी थोड़ा सा उतावला पनाएगा कि चलो किसी तरह से चेक करें कि यह है क्या कहा जा रहा है किसी किसी point of time पर आपको यह फसा देगा कि यह तो बोल रहा है चेक करने के लिए जैसे example के लिए यहाँ पर आप चेक करेंगे कि system power good आप लिखिए system कैसे भी करके लिख लिए आपको system power good नहीं आने वाले यह आपर देखिए SYS कुछ नहीं दिखा रहा है प्लस करके भी करते हैं प्लस SYS नहीं आया ना तो यह एक यहाँ पर कमाल की बात होती है कि यह यहाँ पर आपका experience काम आता है वो लोग जो बोर्ट को काफी बार रिपेर कर चुके हैं आयदीन हम लोग के पास देखिए भी बने बता है यह नागपूर से आया वाए यह गुजरात से आया वाए तो ठीक है नहीं तो ऐसे ही चलेंगे जैसे चलते हैं लोग तो यहाँ पर जो है हम लोग सबसे पहले स्टार्ट करेंगे कि क्या बन रही है क्या नहीं बन रही है तो यह बोर्ट तो थ्वासा अन लग रहा मुझे यहाँ देखिए कुछ एमपेर उठा रहा है तो सबसे पहला चीज जो हम कंफर्म करेंगे चुकि ज्यादा ओवर कॉंपिडेंस वह आपको ले डूपता है कभी कबाद तो मैं नहीं बोलूँगा क्या आप Cairo अल्यो बन रही होगी 3-5 बन रही होगी सारे निकल रही होगी चिक कर लिजिए ज्यादा टाइम नि लेगेगा पांच वॉल्ट बन रही है तो यह बात तो आप लोगे पता चल चुकी होगी और देखते है रैम की वोल्टेज नहीं है क्या इधर नहीं है अच्छा लगा नहीं था ठीक से तो यह 1.4 है खुछ ज्यादा है लेकिन डिरियार 3 रैम है की कम है इसके अंदर यह तो नंगा है इसके पर कुछ है नहीं तो एल होनी चाहिए चुकि हाँ यह जो सेल्रान वाला या सेंट्रेनो या डॉल कॉल वाला जो प्रोसेजर होता है इसके साथ एल लगती है इसके बारे में हम लोग बाद में एक्जामीन करेंगे अगर कुछ लोचा करता है यह अगर यह जो वी डीटी क्यों की वाल्टेज बनी है अगर यह सही ना हो तो ज्याद़ ज्याद़ क्या होगा कि हमारी जो रेम रिगुलेटर वह अपनी पावर कुछ नहीं निकालेगी यह होगा अगर वो जही है मैं लिजे हमने सोचा कि यह गलत है इसमें डिस्कुस बहु ज्यादा बड़ा लोजिक है थोड़ा सा ज्यादा और कम लगना वोल्टेज अपने टार्गेट पॉइंट से ये एक नॉर्मल इशू होता है और ये सही और खराब है इसका जो पुष्टी करने यानि इसका जो हम कन्फरमेशन है वो कैसे करते हैं इसके पावर गुट से अग ये बढ़िए इसको छोड़ देजिए ये सही है एक तो ये एक तरीका है कि यहां पर हमें ये इसके पावर गुट देखेंगा बाद में ये है और लगता है इसको चेक करेते हैं ये भी बन रहा है हाला कि लोड देखिए करेंड का लोड जीरो पाइड-जीरो सिस्टी सेव आसे मैं तो लग रहा था मुझे की maximum run भी नहीं बन रही होगी हलाग के इसमें core तक बन चुका है तो क्या missing है ये battery वाला area होना चाहिए तो बिल्कुल सही है ये battery का connector है ये battery का connector है और यहाँ पर अब ये drop करते करते ये drop हो जाएगा पूरा नहीं भी हो तो कोई फरक नहीं है बात में चुका मेरे भी बैटरी है ना कुछ है कुछ नहीं चेकर पाएँगे तो ये इसकी condition आपको मैंने अभी दिखाई कि इसमें यहां से यहां तक बन रहा है तो इसमें हम कैसे चेक करेंगे और क्या चेक करेंगे तो sequence फॉलो कर लेंगे बहुत बड़ी rocket science की जरूत नहीं पड़ेगी इसमें तो इसमें हम जो apply करेंगे सबसे पहला चीज चेक करेंगे हम कि क्या हमारे board में 3.3 volt की power good बनियेगी नहीं तो 3.3 volt power good कहां दिखा रहा है ये 5 volt sus है, 3 volt sus है तो sus power good 6 number point sus power good चेक करेंगे हम और इसको चलिए हम लोग चेक कर लेते है, sus power good sus underscore power good अच्छी बात है कि मिलिया कभी कबार नहीं मिलेगा तो ज्यादा प्रेंशा नहीं लेना है ये point है diode का, जैसा कि देख रहे हैं आप D581 यहां पर आपको sus power good आनी चाहिए देखते हैं कि क्या आ रहे है, तो यह मैंने multimeter लगा लिया है और यहां पर है नहीं ठेक है, एक से point दियावा लेकिन यह हमारी बन रही है हम पर देख सकते हैं जैसा कि diode है यहां पर D581 का position है लेकिन यहां पर जरूरत नहीं होगी और register लगी है, इस register के यहां पास से हमें 3.3 volt इसकी power good आए रटा मत मारिए कि क्या खराब होता है क्या नहीं होता है एक PSL logic वाला याद होगा आपको तो बहुत सारे लोग अभी एक board में आपको दिखाता हूं कि यह रटा माने का क्या नतीजा होता है यह देखिए मैंने इस पर लिख रखा है, डाग्नोस किया था मैंने रात में घर पर S5 Unable Shot है ठीक है और इस area का तो बुरता बना दिया एकदम पूरे तरह से IOB भी चेंज कर रखी है इस PSL logic को पूरा फाड कर रख दिया एकदम तो क्या होता है कि अगर logic पता नहीं है आप किसी को copy कर रहे है तो it is nothing more than imitating to someone Imitate में क्या होता है वह तो copy pasting हुआ है जिसको आप heat and dry हो सकते हैं दूसरे लफजों में तो इसमें देखिए यहां पूरा डायोट चेंज यह चेंज वो चेंज का कब तक चेंज करते रहेगा जिंदगी खता होजएगी चेंज करते करते फिर भी नहीं हुआ तो बैस दिया और फाइनली क्या पता चल रहा है कि यह जो point है short है मैं इसके आपको सिर्फ तर्जूर्बा दे रहा हूँ देखिए मैं अभी तो फोकस हूँ उस board पर सिर्फ देखिए यहां पर यहां पर यह बुरी तरी से short है 0 एकदम यह अनेबल है S5 on यह देखिए 22 ohm है S5 on यहां से निकल करके 35 पर इस नमर पिन पर जाएगी पूरा जहां चेंज कर लिए जहां पर पहुंचना है वहां तक तो पहुंचना है तो इसलिए PSA logic को भी समझाया है बहुत सारे लोगों ने अब जिसको समझ में नहीं आ रहा है तो वह सिर्फ चाहरे क्या रहा है आती होगी problem PSA logic में चलो चला चेंज कर देखते हैं तो board खराब होता उससे ठीक ना होने के बजाए दिखिए आयो अगरे सब उड़ गई है इसी चक्कर में वह मैंने उड़ाई फिर बाद में इतना power डाल करके मैं sorting कर रहा था तो दुहा दे गया वह तो क्या होता है इमिटेटिंग मत करिए ग्रास्प करिए knowledge को वह आपके लिए फादे मन्द है यह आपके लिए एक क्या होगा सिर्फ आपको एक help है जैसे यह टेखनीकल डॉकमेंट मैं आपको दिखा रहा हूँ है कि रिपियर गाइड ही है तो वैसे हम लोग एक तरह से गाइडिंग के ही काम कर रहे है और कुछ नहीं कर रहे है ठीक है चलिए अब आगे इसकी बढ़ते हैं कि हमारा यहां तक तो सही था सस पावर गुड हमें मिल रही है साथ नमबर पॉइंट क्या भाई वह है सस पावर डी एन एकनॉलेजमेंट है और फिर उसके बाद सस एकनॉलेजमेंट है यह दोनों सिर्फ यह बताता है कि कब सलीप मॉड में जाएगी कब सलीप मॉड से वेक अप होगी लास्ट में देखते हैं इसको चेक करने के लिए ठीक है फिर आपका 10 तक तो हो गया यहां सस एक के 11 नमबर पर हम आते हैं 11 नमबर ढूंडिए आप लोग भी आप पावर स्विच बिता रहा है दवाने के लिए तो में यह तो बोर्ड आटो अन हो रहा है तो हम पावर स्विच क्यू द बारे देखते हैं अब बारे भी इधर होगा ठीक है पावर बटन आट ऐसा करें हम लोग उल्टा चलते हैं अगर ऐसा अगर लगता है न कि दिखिए क्या सीख रहे है मैं आपको बता है यह रिपेर गाइड है हम लोग क्या करते हैं नीची से चलते हैं एक सर्टेन पॉइं यह देखा रहा है इस पॉइंट पर देखिए बोर्ड में यहां पर एक कैपिस्टर होना चाहिए रिइस्टर आछिए नहीं है चोकि देखे अच्छा, यह री बात कैसे करते हैं कि है यह नहीं है यह नहीं यह देखिए आपको डिज़ा रहा हा हूँ ये मोवाल इससे भी लिखाता हूँ कैमरे से भी आपको दोनों चीज़ पर आपको confirm हो जाएगा अगर कहीं पर कोई component लगी होती है तो उसकी value लिखी होती है जैसे R, E, S, 10 kilo ohm इससे आप confirm कर सकते हैं कि यहाँ पर register होनी चाहिए कितनी 10 kilo होंगी लेकिन जब मैं यहाँ पर रखता हूँ तो देखिए यहाँ पर कोई भी info खाली होगा तो info अगर नहीं है तो आप confirm कर सकते हैं वहाँ पर open है at the rate है, die है, यह सब आप कर सकते हैं कि वो नहीं है वहाँ पर, ठीक है तो जहाँ पर है वहाँ पर देखिए लिख दिया इसने 14 kilo हो इससे भी पता कर सकते हैं क्योंकि इसकेमाटिक तो होगा नहीं तो board view में कहीं कहीं पर किसी किसी में नहीं लिखा होता है यह info यह बात भी धियान रखेंगे आप यहां पर हमें 2.6 मिल रही है तो यह तो बड़ा अजूवा मिला है ठीक है यह वर्दस अजूवा है core power good हमें 2.6 तो किसी भी हालत में नहीं हो सकती है यह कुछ कम या ज्यादा हो सकती है आगे देखते है इस तरफ 3.3 है हला कि कुछ लगावा नहीं है देखें मैं क्या कर रहा हूँ मैं चेक कर रहा हूँ एक इस टर्मिटल पर और यहां पर 3.3 आ रही है जैसे देख सकते हैं मल्टिमीटर में भी आप और इस तरफ चेक कर रहा हूँ यहां पर चेक कर रहा हूँ तो 2.6 वोल्ट आ रही है जो कि तुरस नहीं लग रहा मुझे अच्छा उसके जस्ट पीछे चलते है confirm करने के लिए कि क्या वो जो कह रहा है कि ये core power good सही है तो all system power good ये आ रही है क्या सिर्फ confirm कर रहे है इसको all system power good तो ये हमारा कहा पर है भाई तो ये हमारा आ गया एक line से राइस्टर लगे हुए कैपिस्टर लगे हुए क्या-क्या है SL है तो देखते हैं यहां पर क्या-क्या है तो यहां पर देख रहे हैं कि हमें कुछ ऐसा पोजिशन देखा रहा है यहां पर सिर्फ एक तो pad ही है दूसर राइस्टर है तो on करता हमें पावर नहीं लगा है भी आ रहा है बिल्कुल सही आ रहा है तो यह तो बहुत इच्छी बात है तो all system power वो क्या आ रहा है all power good भी निकल गया है तब बताएए आप कि अब मैं इसके बाद core power good के बाद क्या चेक करो क्या चेक करो अब 28 के बाद 39 होगा 30 होगा ठीक है 30 होगया reset है यानि PLT reset है और 39 है PM system power okay तो हम PLT reset check कर लेते हैं सबसे अच्छा यह रहागा 30 number PLT reset PLT reset तो यह कहा है भाई अच्छा इसी के अंदर है इसके अंदर तो नहीं गुच पाएंगे हम लोग यहाँ पर back side में PLT reset है जगह दे रहा है यह लग रहा है यह लग रहा है मुझे टांग का टांजिस्टर रोकिए मैं उल्टा पगड़ेगा यहाँ पर से हम देखेंगे आप यह है लोकेशन हमारा ठेक है यह है हमारा PLT reset तो 1.8V बन रहा PLT reset तो मुझे बताईए यह जो ट्रैक था क्या था भाई यह जो ट्रैक है इसको चिक कर ले रहा हूँ यह 3.2V है यह क्या है जमपर यहाँ से यहाँ लगा भाई ठीक है यह 5V 9V अच्छा यह तो वह है क्या बोलते है चार्ज पॉंप है तो यह 13V आपकी यहाँ पर खड़ी भी है तो जमपर रखल किस लिए यह देख रहा था मैं चार्ज पॉंप पर है यह तो PLT reset भी मिल रही है 1.8V मिल रही है क्या 1.8 ही होती है यह इस बात का भी confirmation करना होगा कि यह 1.8 होती है कि नहीं अब आप मुझे बताईए अचार्ज एस विड अब देखिए कि 30 नंबर तक तो हमारा PLT reset जो की पूरे power up sequence में आप जो देखेंगे तो last आपको यहीं पर खतम होता है कि buffer PLT reset हमें हाई मिल रही है बस अभी हम हाई या लो की बात करेंगे अब वह 1.8 होनी चाहिए कि 3.3 होनी चाहिए वह तो एक अलग मसला है high है हमारे हिसाब से और यह high है तो क्या खराब हुआ है core भी आपको tik-tak बन रही है core बनी है तो जाहिर सी बात है तभी आपकी PLT reset यहाँ बन रही है हाला कि अब logic नए latest board में अगर clock के हिसाब से बात करें तो अब इसमें बताएंगे आप लोग की next जा है what is the next देखिए हम अगर ऐसे माल लें दोस्तों की किसी board में कुछ एक certain problem आती है तो यह बात भी दुरूस्त है हम यह भी मान सकते हैं कि उससे बहतर तरीका है कि आप अपना दिमाग लगाई है अपना follow करिए चीजों को और लेकिन यह बात अहम है कि क्या जो यहां पर repair guide दिया है is that enough is that efficient क्या repair के लिए बस यही काफी है अगर जो काफी है तो फिर clock का information कहां पर है इसमें क्या आनी चाहिए कितनी आनी चाहिए bios का information है ही नहीं तो कैसे repair करेंगे तो बात दरसली है कि इसका मतलब है यह काफी बिलकुल नहीं है इस board को कैसे repair करेंगे क्या bios खराब है चुकी देखिए अभी तक इस board को तो मैंने हाथ नहीं लगाया इसमें मैंने बताया था कि जो जला था इसको मैंने surgical strike किया है यहां पर और इसको सिफ शॉर्टिंग हटाई है पावर डाल रहा हूं तो same condition यह भी है लेकिन यह त्रवा बहतर है अब फिर से एक और मैं दिखा दे रहा हूं यह on करता हूं तो यह बाइस तक जाता है वह पचास तक जाता है यह बाइस तक जाता है ठीक है दोनों भाई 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 नहीं लग रहा है एक दूसरी का तो यह condition में दोनों बोड है तो आप try करिए effort करिए और बताईए कि इसमें मुझे और क्या करना चाहिए क्योंकि मुझे तो लग रहा है कि CPU चला गया है कैसे हम examine करेंगे इस तरह के problem को चुकि यह तो जाहिर से बात है कि मेरे पास आता है इस तरह का case और आप भी repair कर दें तो आपके पास भी आता ही होगा चुकि आप से ही मेरे पास आ रहा है आप ही जैसे जो repair करते है मैं कहीं नहीं भेजता हूँ बोड repair करने के लिए और नहीं भेजूँगा कभी शुरू-शुरू में मैंने करवाया नहरू-प्लेस में बहुत सारे expert engineer थे उससे मैंने repair करवाया बोड जब मुझे नहीं आता था मैं sequence नहीं समझता था ना मैं signal समझता था लेकिन फिर मैंने सीखा दिलदार सर ने मुझे सिखाया और आज मैं जो भी हूँ उसी के बज़े से हूँ और यह मैं बहुत ही proud के साथ कहता हूँ कि वह engineering background से है मैं non engineering background से हूँ लेकिन सीखना तो पढ़ता है और पढ़ना भी पढ़ता है मेहनत करना पड़ता है तो यह इसमें कोई दो रहे नहीं है कि आपको भी मेहनत करना होगा लेकिन सपोर्ट हम लोगों की तरफ से पूरा होगा जितना knowledge है हमारे पास मैं उसको आपके सामने रख दूँगा यह bumper offer हाथ से मत जाने दीजिए मैं बार बार कह रहा हूँ आपसे यह बहुत बड़ा offer है आप लगों के लिए यह आपके career को जो है बदल के रख देगा तो आप अभी तक confusion में है जो board आपसे repair नहीं हो पा रहा है इंशालला वो जरूर repair होगा बाकी जो बची कुची कसर है वो हम group में और जो हमारा class के बाद यानि जो video course के बाद जो हमारा queries class होगा जो करीब 7 दिन का जो आपको queries class दोंगा जहां पर आपको video में समझ में नहीं आया है open session होगा जहां पर आप question पोचेंगे मैं आपका जवाब दोंगा तो यह बहुत ही अच्छा opportunity आपके लिए अगर आपके कोई queries है तो आप दीवे नंबर पर contact करिए और आपके जवाब का कि इसमें मैं क्या check करूँ और आप कैसे check करते हैं दोनों में से कुछ भी लिख सकते हैं कि चाहे तो आप मुझे ही suggest कर दीजे कि मैं क्या check करूँ इसमें चुकि मैंने check करा दिया है मोटा मोटी points से लेकर कि last तक check करा है कि almost सारी चीज हमें मिल रही है और जो मिल रही है PLT visit क्या वो सही है या गलत है वो भी बता दीजे कि कैसे है क्यों कैसे हम उसे examine करेंगे आप ज़रूर इसका answer लीखिए कि इसको हम किस तरह से repair कर सकते है और अगर bias खराब है तो इसका क्या logic है कि bias खराब है आपके answer का बेसमीर से हमें इंतिजार रहेगा तो वीडियो अगर पसंद आया है या question जो quiz session चल रहा है हमारा अगर पसंद आया है तो like करिए वीडियो को और groups में share करी तक ये दूसरों तक भी पहुंच सके अगर आप हमारे वीडियो को watch करते है subscribe नहीं किया है तो please subscribe जरूर कर लीजे ये एक appreciation होगा हमारे लिए ठीक है तो चलिए answer के साथ मिलते हैं अगले वीडियो में Thank you for watching this video